खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन। आज के दौर में महिलाओं में pregnancy संबंधित कई बीमारियां जन्म ले रही हैं, जिनमें से एक है endometriosis. India time 24 news ने नीलकंठ हॉस्पिटल से IVF Specialist व Consultant Dr Princi से Endometriosis नामक बीमारी के बारे में बातचीत की और इसके Symptoms, Diagnosis और Treatment के बारे में समझने की कोशिश की। आइए देखते हैं ये एक्सक्लूसिव Interview.
नमस्कार, आप देख रहे हैं इंडिया टाइम 24 न्यूज़, आपके साथ मैं हूं प्रवीण और आज हम पहुंचे हैं गुड़गांव में स्थित नीलकंठ हॉस्पिटल में और मेरे साथ मौजूद हैं Dr Princi Mittal, जिनसे हम जिक्र करेंगे एक pregnancy संबंधित बीमारी का जिसका नाम है Endometriosis. और हम इनसे ज़्यादा समझेंगे इस बीमारी के बारे में और समझने की कोशिश करेंगे कि इसके Symptoms क्या होते हैं और आखिरकार ये बीमारी है क्या। Dr Princi Mittal, सबसे पहला सवाल मेरा ये रहेगा, Endometriosis नाम की जो बीमारी है ये है क्या और इसका पता कैसे चलता है?
Endometriosis एक कंडीशन है। नॉर्मली क्या होता है, हमारे यूट्रस की जो अंदर वाली लेयर है वो पीरियड्स जिसे हम माहवारी बोलते हैं वो उसमें शेड होती है। पर कई बार क्या होता है, ये शेड होने की बजाय फेलोपियन ट्यूब नली के रास्ते से पीछे चली जाती है। तो नॉर्मली जो एंडोमेट्रियम यूट्रस में प्रेजेंट होती है, अगर वो कोई और जगह में हो, जैसे ओवरीज में हो, नली में हो या ब्लैडर, यूरेटर, उसे हम Endometriosis बोलते हैं या एक्टॉपिक एंडोमेट्रियम बोलते हैं।
और ये किस एज पे होती है और इसका जब पता चल जाता है तो किस लेवल पर जाकर उसे Doctor से कंसल्ट करना चाहिए?
नॉर्मली ये 18 से लेके 45 साल की औरतों में हो सकती है। जैसे ये रिप्रोडक्टिव एज ग्रुप, हम 18 से 45 हमारा रिप्रोडक्टिव एज ग्रुप है। इन लोगों में अगर ये Endometriosis होते हैं उनमें कैसे उनको पता चलता है? नॉर्मली जो पीरियड से पहले दर्द होता है वो 1 या 8 दिन का होता है, और जब पीरियड्स आते हैं ज़्यादा से ज़्यादा जिस दिन पीरियड आता है उस दिन होता है, बाद में वो दर्द ठीक हो जाता है। पर अगर वो Endometriosis है उस पेशेंट को तो वो दर्द 2 दिन पहले शुरू हो जाता है और जब पीरियड्स तक दौरान भी रहता है और पीरियड्स खत्म होने के बाद भी वो दर्द रहता है। और जब वो प, प, लेडी अपने हस्बैंड के साथ कांटेक्ट में भी रहती है तब भी उसे बहुत दर्द होता है, जिसे हम डिस्पेरूनिया बोलते हैं। और अगर इन्होंने आंतड़ियों में भी हो सकता है ये एंडोमेट्र-, एंडोमेट्रियम हो तो आंतड़ियों में भी उसे कब्जी की शिकायत हो सकती है, पेट में दर्द हो सकता है, या उसे महीने में माहवारी बहुत ज़्यादा आती है।
Doctor प्रिंसी, एक और चीज़ मैं समझना चाहूँगा, इसके डायग्नोस क्या हैं और क्या कुछ ट्रीटमेंट्स इसके हैं?
हम कैसे डायग्नोस कर सकते हैं? जैसे हम पेशेंट ही आके कहते हैं कि मेरे को बहुत ज़्यादा पीरियड्स में पेन होता है, या जब मैं कांटेक्ट में रहती हूँ, जैसे हिस्ट्री से उससे पता चलता है, जैसे वो खुद ही कहते हैं कि मेरे को पीरियड्स में बहुत पेन होता है, बहुत ब्लीडिंग भी होती है और बहुत दर्द होता है जब डिस, जैसे डिस्पेरूनिया होता है, तो फिर हम ये देख सकते हैं, हम एग्जामिनेशन से कर सकते हैं। जैसे ही मैं उसका पहले पर वजाइनल एग्जामिनेशन होता है, जैसे ही पर वजाइनल एग्जामिनेशन करते हैं, अराउंड प्रोब से करते हैं, तो एकदम से बहुत ज़्यादा पेन होता है, तो हमें इससे पता चल जाता है। और हमें पूरा प्रॉपर जानने के लिए लैप्रोस्कोपिकली होता है और टेस्ट होता है। लैप्रोस्कोपी क्या होता है, हम एक छोटा सा छेद करते हैं, बहुत ही छोटा सा छेद होता है, जिसे हम दूरबीन के रास्ते से, दूरबीन के द्वारा हम जांच कर सकते हैं, दूरबीन से हम देख लेते हैं कैमरे में कि उसे Endometriosis है कि नहीं।
और ट्रीटमेंट्स के क्या क्या कुछ ऑप्शंस हैं?
ऐसे कर Treatment दो तरह के हो सकते हैं, या मेडिकल Treatment भी होता है, सर्जिकल Treatment भी होता है। मेडिकल Treatment उन लोगों के लिए होता है जैसे जो लोगों को बहुत ज़्यादा पेन होता है तो हम हार्मोन दे सकते हैं। बेसिकली Endometriosis में क्या होता है कि माहवारी के माहवारी जो बाहर आनी होती है वो पीछे हो जाती है, ठीक है, इस वजह से हम उसके पीरियड्स बंद करा सकते हैं, उसे पिल्स पे डाल सकते हैं, हार्मोन्स दे सकते हैं बेसिकली। या दूसरा तरीका हो सकता है सर्जिकल। सर्जिकल में क्या करता है, मान लो उसके ओवरीज में एंडोमेट्रियम है, वो ब्लीड करता है, जैसे नॉर्मली पीरियड्स आते हैं वो भी एंडोमेट्रियम भी ब्लीड करेगा, तो उससे उसका Endometriosis हो सकता है। या Endometriosis फिर बाद में उसके एडिशन नल और ट्यूब आपस में जुड़ी हो सकती है, तो हम उनकी सर्जरी कर सकते हैं। अगर उसकी ओवरीज में बड़े बड़े एंडोमेट्रियोमा है तो वो निकाल सकते हैं।
मैम, ये जो प्रॉब्लम है Endometriosis की, इसमें क्या कुछ Treatment है और क्या IVF जो प्रोसीजर है वो भी इसमें काम आ सकता है?
अब जैसे अगर पेशेंट को माइल्ड Endometriosis है तो हम उसमें हम आईयूआई कर सकते हैं। आईयूआई में क्या होता है, आईयूआई में हस्बैंड का सैंपल हम अच्छे से वॉश करके अंदर यूट्रस के अंदर डाल देते हैं। एक पतला सा कैथेटर होता है, उसके रास्ते उसका केनाल बाईपास करके बिल्कुल यूट्रस में छोड़ते हैं सैंपल, ताकि उनके मिलने की संभावना बढ़ जाए। नॉर्मली Endometriosis में क्या होता है, कई बार क्या होता है ट्यूब्स में और अंडे दानों में एडिशंस हो जाती हैं, उस वजह से अंडा प्रॉपरली ओवरी में ट्यूब में जा नहीं पाता। तो अगर आईयूआई करते हैं तो कोशिश होती है कि अंडा और शुक्राणु आपस में मिल सके अगर हम स्पर्म्स को यूट्रस में छोड़ते हैं। अगर तो माइल्ड Endometriosis, अगर मॉडरेट या सीवियर Endometriosis है उसमें हम फिर पेशेंट का IVF कर सकते हैं। IVF में क्या करते हैं, हम बाहर से हार्मोन्स के इंजेक्शन देते हैं, ओवरी ओवरीज में इंजेक्शन देते हैं ताकि फॉलिकल्स उनके बड़े हों। फिर हम उनको पेशेंट को बेहोश करके 10 या 10 या 12 दिन के इंजेक्शन लगते हैं। जब उसके रेडी हो जाते हैं फॉलिकल्स, फिर हम बाहर से अल्ट्रासाउंड में एक नीडल लगा के फिर जिसे हम पिकअप बोलते हैं, फिर उसका पिकअप करते हैं और फिर बाहर हस्बैंड के सैंपल के साथ शुक्राणु के साथ मिला के फिर टेस्ट ट्यूब बेबी एम्ब्रियो जो बनता है फिर वो उस महिला के अंदर डाल सकते हैं।
बहुत सारी जानकारी Endometriosis बीमारी के बारे में Dr Princi लगातार दे रही हैं। एक और इससे संबंधित मेरा सवाल ये रहेगा मैम, क्या कुछ ऐसे भी एहतियात हैं जो वो पहले से बरतें और ये बीमारी उनको लगे ही ना?
Endometriosis में लिए कि अपना सफाई का थोड़ा ध्यान, ऐसे तो यही कहा जाता है कि काफ़ी लोग महीना तो हर औरत को आता है, पर अब बैक फ्लो तो सबका नहीं होता, तो बहुत सारी इसकी अलग अलग थ्योरीज भी हैं कि Endometriosis क्यों होता है। बस ये है कि माहवारी के टाइम आपको थोड़ा सा हाइजीन बरतने की ध्यान ज़रूरत रखनी है। आजकल जैसे लोग कपड़ा इस्तेमाल कर रहे हैं, टेम्पून्स बरत रहे हैं, तो बस ये है कि थोड़ा सैनिटरी नैपकिन, सैनिटरी पैड की तरफ ध्यान दो, अपनी हाइजीन अच्छी से रखनी है।
और अगर बात करें Treatment में जो खर्चा होता है वो क्या अफोर्डेबल है हर किसी के लिए?
खर्चा अब IVF पिछले जैसे कहते थे IVF अब कंपैरेटिवली सस्ता भी हो गया और उसकी सक्सेस रेट भी ज़्यादा हो गई है। पहले जैसे सक्सेस रेट 40 से 50 बोलते थे, पर आज के ज़माने में 60 से 70 परसेंट सक्सेस रेट भी हो गई है। इसका बहुत सारे कारण है और लोगों के लिए आज सस्ता भी हो गया। जैसे आजकल ईएमआई की ऑप्शन भी अवेलेबल है, ज़ीरो परसेंट लोन पे भी अवेलेबल है। तो ये है कि अगर आपको बच्चा नहीं हो रहा, आप साल के कांटेक्ट में रह रहे हो बिना कुछ यूज़ किए और बच्चा नहीं हो रहा, तो मैं यही सलाह दूंगी कि आप Doctor के पास आओ, एक बार अपना चाहे जनरल चेकअप ही करा लीजिए कि कहीं कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। मान लो बाद में आपकी उम्र निकल जाती है, फिर अंडे भी कम मिलते हैं, तो फिर आपका सक्सेस रेट वैसा वैसा कम होता जाता है। तो एक बार आप Doctor से आके सिर्फ जांच करा लीजिए अपनी और अपने हस्बैंड की।
बिल्कुल, एक बार Doctor से आके जांच करा लीजिए अगर आपको लगता है कि आप इस बीमारी से जूझ रहे हैं। एक अंतिम सवाल मैं आपसे करना चाहूँगा, नीलकंठ हॉस्पिटल के Doctor के तौर पर आप क्या कहेंगे हमारे दर्शकों को, अगर कोई इस बीमारी से जूझ रहा है तो बहुत सारी हॉस्पिटल्स हैं, बहुत सारे डॉक्टर्स हैं, यहाँ पर नीलकंठ में क्यों कॉन्टैक्ट करे कोई?
इस नीलकंठ में इसलिए आए कि एक बार तो अपना इलाज, एक बार तो हम आके दिखाइए कि आपको किस क्या हो क्या रहा है। जैसे बहुत लोगों को पीरियड से पहले दिक्कत आ रही है, अगर आपको लग रहा है कि आपको ऐसे कोई Symptoms है कि आप अपने हस्बैंड के कांटेक्ट में रह रहे हो तो भी आपको पेन हो रहा है या आपको बहुत ज़्यादा माहवारी आ रही है और आप साल से ट्राई कर रहे हो फिर भी आपको बच्चा नहीं हो रहा, एक बार आके हमें दिखाइए, हम देखेंगे आपकी किस लेवल पर प्रॉब्लम है, कि आपको किस तरह का Treatment, हर पेशेंट को Treatment ऐसे नहीं है कि आप साल कांटेक्ट में रह रहे हो फिर भी बच्चा नहीं हो रहा कि आप इनफर्टिलिटी की कैटेगरी में आ जाते हो। एक बार आके दिखाइए कि हो सकता है कि आप में कोई मामूली सी प्रॉब्लम हो, किसी ना किसी लेवल पे प्रॉब्लम हो, हर का इलाज आईयूआई या IVF से नहीं होता। तो एक बार आके दिखाइए, कई बार अंडे की क्वालिटी कैसी है, ट्यूब्स कैसे हैं, आपके हस्बैंड का सैंपल कैसे है, ये सारी बातें मैटर करती है। एक बार आप आके दिखाइए।
चलिए, बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you, thank you.
तो ये थी हमारे साथ Dr Princi Mittal, जो जिन्होंने हमें Endometriosis नाम की एक बीमारी के बारे में डिटेल में जानकारी दी। उन्होंने बताया कि इसके लक्षण क्या होते हैं और कैसे इसको Diagnosis किया जाता है और उसके Treatment के प्रोसीजर्स क्या हैं, ये तमाम जानकारी उन्होंने दी। और अगर आप भी इस तरह की बीमारी से जूझ रहे हैं और कहीं भी आराम नहीं मिल रहा है तो एक बार नीलकंठ हॉस्पिटल में आपको आना चाहिए, जहां आपको स्पेशलिस्ट मिलेंगे, प्रोफेशनल डॉक्टर्स मिलेंगे और आपका इलाज यहाँ अच्छे तरीके से किया जा सकता है। कैमरा जर्नलिस्ट गौरव के साथ प्रवीण, इंडिया टाइम 24 न्यूज़।
खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।